नमस्कार दोस्तों, तो चलिए आज हम लोग बात करेंगे पर्यावरणीय प्रभाव आकलन के बारे में। आखिर देखेंगे किस संदर्भ में अभी चर्चा में है और पर्यावरणीय प्रभाव आकलन से आखिर आपका तात्पर्य क्या होता है, होता क्या है पर्यावरणीय प्रभाव आकलन। इसकी एक सामान्य पृष्ठभूमि भी देख लेंगे। स्टॉकहोम घोषणा जो उन्नीस सौ बहत्तर की है उस पर भी हम लोग बात कर लेंगे। और आपका पर्यावरणीय प्रभाव आकलन के पूर्व मानदंड की समस्याएँ क्या-क्या हैं उस पर भी बात करेंगे। पर्यावरणीय प्रभाव आकलन मसौदे के प्रभाव क्या हो सकते हैं और उस पर भी बात करेंगे हम लोग। प्रस्तावित मसौदे की समस्याएँ क्या-क्या हैं उस पर भी हम लोग बात करेंगे। अगर आपके भी कुछ सुझाव हो सकते हैं तो आप भी नीचे लिख सकते हैं। पर्यावरण के क्षेत्र में कार्य करने वाली कुछ गैर सरकारी संगठनों और कुछ पर्यावरणविदों ने यह आरोप लगाया है कि सरकार ने जो पर्यावरण प्रभाव आकलन मसौदा 2020 लाए हैं, इसमें पर्यावरण प्रभाव आकलन के मूल प्रावधानों को कमजोर करता है, जो पर्यावरण को नकारात्मक रूप से प्रभावित कर सकता है। सीधा सा कहने का मतलब ये है कि गैर कुछ गैर सरकारी संगठन हैं वो कुछ पर्यावरणविद भी हैं, यानी कि पर्यावरण से संबंधित व्यक्ति भी इसमें शामिल हैं। उनका कहना है कि जो सरकार पर्यावरणीय प्रभाव प्रभाव आकलन मसौदा 2020 लाई हुई है, ये पर्यावरण के खिलाफ है, यानी कि कह सकते हैं कि पर्यावरण पर नकारात्मक नकारात्मक रूप से प्रभावित करेगी पर्यावरण को। पर्यावरणविदों और विशेषज्ञों का कहना है कि पर्यावरण पर्यावरणीय प्रभाव आकलन अधिसूचना जो 2006 में बदलाव करने के लिए लाया गया यह नया मसौदा पर्यावरण विरोधी है, यानी कि ये पर्यावरण के विरोधी है। एक पर्यावरण कार्यकर्ता द्वारा दिल्ली उच्च न्यायालय में दायर की गई याचिका में कहा गया था कि केंद्र सरकार की तरफ से अधिसूचना में आपत्तियों को आमंत्रित करने की अवधि 60 दिनों तक बढ़ा दिया गया। कितना? 60 दिनों। लेकिन सरकार के द्वारा यह स्पष्ट रूप से नहीं बताया गया कि 60 दिनों की अवधि कब शुरू होगी। इस याचिका पर सुनवाई करते हुए दिल्ली उच्च न्यायालय ने केंद्र सरकार को वर्ष 2020 के लिए जो पर्यावरणीय प्रभाव आकलन है कि इसकी अधिसूचना के संबंध में आपत्तियाँ और सुझाव देने की अंतिम तिथि को लेकर स्पष्टीकरण देने का आदेश दिया है। अब सोचिए कि 60 दिन का समय तो मिला है, लेकिन इस अवधि कब से शुरू होगी और कब जाके खत्म होगी, इसके बारे में क्लियर कोई स्पष्ट नहीं बताया गया। तो इसी को लेकर एक कोई कार्यकर्ता आपका दिल्ली उच्च न्यायालय में चला गया। फिर उसके बाद दिल्ली उच्च न्यायालय ने केंद्र सरकार को निर्देश दिया कि वो इस संबंध में अपनी अधिसूचना जारी करे और सुझाव देने की अंतिम तिथि को भी बताए।
अब बात करते हैं हम लोग पर्यावरणीय प्रभाव आकलन से आखिर हमारा मतलब क्या है। पर्यावरणीय प्रभाव आकलन भारत की पर्यावरणीय निर्णय लेने की प्रक्रिया का एक महत्वपूर्ण घटक है, जिसमें प्रस्तावित परियोजनाओं के संभावित प्रभावों का विस्तृत अध्ययन किया जाता है। यानी कि यह है कि आपने देखा होगा कि कई योजनाएँ लगती हैं, कई आपके उद्योग भी स्थापित होते हैं, तो ये देखा जाता है उसमें कि आसपास जो भी पर्यावरण है उसे कितना नुकसान पहुंचेगा, उसके आसपास जो लोग रह रहे हैं उन पर क्या प्रभाव पड़ेगा इसका, ये सभी देखकर ही किसी भी कंपनी हो या फिर कोई भी काम वहाँ चालू हो रहा तो उसे स्वीकृति दी जाती है, फिर चाहे आपका कोई डैम हो या इस तरह की कोई और भी आपकी योजनाएँ हो। पर्यावरणीय प्रभाव आकलन किसी प्रस्तावित विकास योजना में संभावित पर्यावरणीय समस्याओं का पूर्व आकलन करना और योजना के निर्माण व प्रारूप निर्माण के चरण में उसे उससे निपटने के उपाय करती है। वही बता रहा हूँ जो ना कि आप कोई अगर बाँध या कोई भी योजना चला रहे हैं तो उससे उसके संभावित जो भी पर्यावरण की समस्या का पूर्व आकलन करना कि उससे उस समझ योजना के लागू होने से पहले ही आप सोचिए कि कितनी समस्याएँ, किस तरह की समस्याएँ आगे देखने को हमें मिल सकती हैं, उन्हीं के बारे में बात की जाती है इसके द्वारा। यह योजना निर्माताओं के लिए एक उपकरण के रूप में उपलब्ध है ताकि विकासात्मक गतिविधियों और पर्यावरण पर्यावरण संबंधी चिंताओं के बीच समन्वय स्थापित हो सके। इन रिपोर्टों के आधार पर पर्यावरण मंत्रालय या फिर अन्य प्रासंगिक नियामक निकाय किसी परियोजना को मंजूरी दे सकते हैं अथवा नहीं भी। यानी कि सीधा सा कहने का मतलब है कि जो भी ये रिपोर्ट देता है इसी के आधार पर पर्यावरण मंत्रालय आपका निर्धारित करता है कि किसी परियोजना को मंजूरी देना है या नहीं देना है। भारत में आपका जो पर्यावरणीय प्रभाव आकलन का आरंभ वर्ष उन्नीस सौ अठहत्तर उन्यासी में, उन्नीस सौ अठहत्तर उन्नीस सौ उन्यासी में नदी घाटी परियोजनाओं के पर्यावरणीय प्रभाव आकलन से हुआ था और कालांतर में इसके इसके दायरे में उद्योग, ताप विद्युत परियोजनाएँ आदि को भी शामिल किया गया है। भारत में पर्यावरणीय प्रभाव आकलन प्रक्रिया अनुवीक्षण, बेसलाइन डेटा संग्रहण और प्रभाव आकलन, समन योजना, पर्यावरणीय प्रभाव आकलन रिपोर्ट, लोक सुनवाई आदि चरणों में संपन्न होती है। इसकी अगर हम लोग पृष्ठभूमि की बात करें तो पर्यावरण पर स्टॉकहोम घोषणा 1972 के एक हस्ताक्षरकर्ता के रूप में भारत ने जल प्रदूषण 1974, वायु प्रदूषण 1981 को नियंत्रित करने के लिए शीघ्र ही कानून बनाए। लेकिन वर्ष उन्नीस सौ चौरासी में भोपाल गैस रिसाव आपदा के बाद ही देश में देश ने वर्ष उन्नीस सौ छियासी में पर्यावरण संरक्षण के लिए एक अम्ब्रेला अधिनियम बनाया। आपको पता होना चाहिए एक बात को कि उन्नीस सौ जो चीज चौरासी में भोपाल में गैस त्रासदी हुई थी, उसमें यही प्रॉब्लम रही कि उसमें पहले से ही आपने देखा है कि कहा जा रहा था कि रिसाव हो रहा था, फिर भी उस पर ध्यान नहीं दिया गया और इसी का परिणाम आगे हमें भुगतने को मिला। कहा जाता है कि अभी भी उस क्षेत्र में इसका प्रभाव देखने को मिलता है। स्टॉकहोम घोषणा उन्नीस सौ बहत्तर, इसमें क्या है आखिर? अंतर्राष्ट्रीय पर्यावरण चेतना एवं पर्यावरण आंदोलन के प्रारंभिक सम्मेलन के रूप में उन्नीस सौ बहत्तर में संयुक्त राष्ट्र राष्ट्र संघ ने स्टॉकहोम स्वीडन में दुनिया के सभी देशों का पहला पर्यावरण सम्मेलन आयोजित किया। इस अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में एक सौ उन्नीस देशों ने भाग लिया और एक ही धरती के सिद्धांत को सर्वमान्य तरीके से मान्यता प्रदान की। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ छियासी के तहत भारत ने वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में अपने पहले, पहले पर्यावरणीय प्रभाव आकलन मानदंडों को अधिसूचित किया, जो प्राकृतिक संसाधनों के उपयोग, उपभोग, प्रदूषण को प्रभावित करने वाली गतिविधियों को विनियमित करने के लिए एक विधिक तंत्र स्थापित करना करता है। प्रत्येक विकास परियोजना को पहले पर्यावरणीय स्वीकृति प्राप्त करने के लिए आपका पर्यावरणीय प्रभाव आकलन प्रक्रिया से गुजरना आवश्यक होता है। Essential components of E I A यानी कि आपका पर्यावरणीय प्रभाव आकलन, screening, scoping, assessment, evaluation of impact and development of alternative, reporting the environment impact statement of A E I A report, यानी कि यही आपका जो पर्यावरणीय प्रभाव आकलन की बात। Review the of the environmental impact statement, decision making और लास्ट में monitoring compliance, enforcement and environmental auditing, या भी इस तरह की प्रक्रिया है। ठीक है, अब बात करते हैं हम लोग आखिर पर्यावरणीय प्रभाव आकलन की पूर्व मानदंड की समस्याओं की अगर हम बात करें तो पर्यावरणीय सुरक्षा के लिए स्थापित पर्यावरणीय प्रभाव आकलन प्रक्रिया पूर्व में भी कई बार संदेह के घेरे में रही है। उदाहरण के लिए पर्यावरण पर परियोजनाओं के संभावित हानिकारक हानिकारक प्रभावों से संबंधित EIA प्रक्रिया का आधार प्राय कम दक्ष सलाहकार एजेंसियां होती हैं जो इसका प्रयोग कर भ्रष्टाचार को बढ़ावा देती हैं तथा सरकार की वास्तविक रिपोर्ट नहीं उपलब्ध करती हैं। अनुपालन सुनिश्चित करने के लिए प्रशासनिक क्षमता का अभाव समस्या को और अधिक कठिन बना देता है। दूसरी ओर परियोजनाओं के निर्माणकर्ताओं की शिकायत है कि EIA प्रक्रिया ने उदारीकरण की भावना को न्यून कर दिया है, जिसमें लाल फीताशाही और नौकरशाही को बढ़ावा मिला और वर्ष 2014 में परियोजनाओं के पर्या परियोजनाओं के पर्यावरणीय अनुमोदन में देरी चुनावी मुद्दा बनकर उभरी। और एक बात और हमेशा याद रखिए, भ्रष्टाचार भी आपके देश में अधिक देखने को मिलता है। आपने देखा होगा कई परियोजनाओं को वहाँ भी मंजूरी दी जाती है जहाँ इससे सबसे ज़्यादा नुकसान भी देखने को मिलता है, तो उनकी अनदेखी की जाती है। अगर हम लोग पर्यावरणीय प्रभाव आकलन के मसौदे की बात करें जो अभी 2020 में आया हुआ है, तो इसकी अगर बात करें तो पर्यावरणीय प्रभाव आकलन मसौदा 2020 EIA प्रक्रिया पर लाल फीताशाही और नौकरशाही के लिए कोई ठोस उपाय नहीं करता है। इसके अतिरिक्त यह पर्यावरण सुरक्षा में सार्वजनिक सहभागिता की सहभागिता को सीमित करते हुए सरकार की विवेकाधीन शक्ति को बढ़ाने का प्रस्ताव करता है। राष्ट्रीय रक्षा और सुरक्षा से जुड़ी परियोजनाओं को रणनीतिक माना जाता है। हालाँकि सरकार अब इस अधिसूचना के जरिए अन्य परियोजनाओं के लिए भी रणनीतिक शब्द का प्रयोग कर रही है। नए मसौदे के तहत उन कंपनियों या उद्योगों को भी क्लियरेंस प्राप्त करने का मौका दिया जाएगा जो इससे पहले पर्यावरण नियमों का उल्लंघन करती आ रही हैं। इसे पोस्ट फैक्टो प्रोजेक्ट क्लियरेंस कहा कहते हैं। इस मसौदे में यह भी कहा गया कि सरकार इस तरह के उल्लंघनों का संज्ञान लेगी। हालाँकि ऐसे पर्यावरणीय उल्लंघन या तो सरकार या फिर खुद कंपनी द्वारा ही रिपोर्ट किए जा सकते हैं। ये वही तरह से आप समझ रहे हैं कि ये उन्हीं लोगों द्वारा आपने चोरी की और आपसे ही कहा जाए कि आपने क्या चोरी की तो आप बताएँगे कभी नहीं। तो कंपनी से कहा जा रहा है या फिर सरकार से यहाँ कहा जा रहा है क्या उसने किसी नियम का उल्लंघन किया है, तो आप भाई आप ही सोचिए कि वो क्यों बताएँगी, क्यों अपने मतलब एक्सेप्ट करेंगी। कोई अपनी गलती क्यों एक्सेप्ट करेगा? मालूम है उसे कि उसने गलती की है फिर भी वो एक्सेप्ट नहीं करेगा। नए मसौदे के तहत पर्यावरण अधिनियम का उल्लंघन करने वाली परियोजनाएँ भी अब मंजूरी के लिए आवेदन कर सकेंगी या बिना मंजूरी के संचालित होने वाली परियोजनाओं के लिए मार्च 2017 की अधिसूचना का पुनर्मूल्यांकन भी है, जो आपका पर्यावरणीय प्रभाव आकलन मसौदा 2020 आया हुआ है। अगर हम लोग इस मसौदे में जो समस्याएँ खड़ी हुई हैं उनके बारे में अगर हम बात करें तो किसी भी संवैधानिक लोकतंत्र में सरकार को ऐसे कानूनों पर जनता की राय लेनी होती है जिससे बड़ी संख्या में लोगों के प्रभावित होने की संभावना होती है। कानून के प्रावधानों में उन्हें भागीदार बनाना होता है, परंतु प्रस्तावित मसौदे में सरकार के जन सरकार ने जनता के सुझावों के लिए तय समय सीमा को कम करने का प्रयास भी किया है। एक याद रखिए, कोई भी लोकतंत्र देश तभी सक्सेस होता है, लोकतंत्र तभी कह सकते हैं आप लोग जब जनता की अधिक से अधिक भागीदारी वहाँ देखी जा रही हो। आप सोचिए कोई भी कानून आता है तो किस लिए राज्यसभा लोकसभा में पेश किया जाता है? इसलिए क्योंकि जनता ने आप लोगों को चुना है। तो कम से कम जनता का ख्याल रख के आप उस पर बहस तो कीजिए कि उनसे कोई ऐसा कानून ना आ जाए जिससे जनता बुरी तरह से प्रभावित हो। इसी तरह आपको जनता को साथ में लेके तो चलना चाहिए कि आप वहाँ कोई भी प्लांट लगा रहे हैं, कोई योजना चालू कर रहे हैं, ऐसा नहीं कि उससे जनता को नुकसान हो, फायदे की जगह नुकसान हो और किसी कंपनी को लाभ हो। पर्यावरणीय प्रभाव आकलन से संबंधित नई अधिसूचना पर्यावरण को बचाने के संदर्भ में लोगों के अधिकारों को छीनकर उनकी भूमिका को बहुत कम करती है। सरकार ने प्रस्तावित प्रस्तावित मसौदे के जरिए अन्य परियोजनाओं के लिए रणनीतिक शब्द का प्रयोग किया है। पर्यावरणीय प्रभाव आकलन मसौदा 2020 के तहत अब ऐसी परियोजनाओं के बारे में कोई भी जानकारी सार्वजनिक नहीं की जाएगी जो इस श्रेणी में आती है। इसकी सबसे बड़ी हानि यह है कि यह पर्यावरण को प्रतिकूल रूप से प्रभावित करने वाली विभिन्न परियोजनाओं के लिए रास्ता खुल जाएगा। उद्योग ऐसी परियोजनाओं को रणनीतिक बताकर आसानी से अनुमति भी ले लेंगे। इसके अतिरिक्त नया मसौदा विभिन्न परियोजनाओं को की एक बहुत लंबी सूची पेश करती है, जिसे जनता के साथ विचार विमर्श के दायरे से बाहर रखा गया। उदाहरण के तौर पर देश की सीमा पर स्थित देशों में सड़क या फिर पाइपलाइन जैसी परियोजनाओं के लिए सार्वजनिक सुनवाई की आवश्यकता नहीं होगी। एक चिंता यह भी है इसमें कि विभिन्न देशों की सीमा से 100 किलोमीटर की हवाई दूरी हवाई दूरी वाले क्षेत्र को बॉर्डर क्षेत्र के रूप में परिभाषित किया गया है। इसके कारण उत्तर पूर्व का अधिकांश क्षेत्र इस परिभाषा के दायरे में आ जाएगा और जहां पर देश की सबसे घनी जैव विविधता पाई जाती है। इसके अंतर्गत सभी अंतर्देशीय जलमार्गों, मार्ग परियोजनाओं और राष्ट्रीय राजमार्गों के चौड़ीकरण को आपका पर्यावरणीय प्रभाव आकलन मसौदे के तहत मंजूरी लेने के दायरे से बाहर रखा गया है। सरकार के यह सारे प्रावधान पर्यावरण संरक्षण के लिए बने मूल कानून के साथ ही गंभीर विरोधाभास की स्थिति उत्पन्न करते हैं। लास्ट में कह सकते हैं हम लोग निष्कर्ष था कि पर्यावरणीय मानदंडों में परिवर्तन से स्थानीय वातावरण पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ सकता है, साथ ही व्यक्ति की आजीविका को भी खतरा उत्पन्न हो सकता है। घाटी में बाढ़ आ सकती है और जैव विविधता पर गंभीर प्रभाव भी पड़ सकते हैं। सरकार को पर्यावरणविदों के द्वारा रेखांकित की गई चिंताओं पर गंभीरता से विचार करना चाहिए। मानवीय जीवन के गरिमामय विकास के लिए स्वच्छ पर्यावरण अति आवश्यक है और आप भी देख भी रहे हैं कि पर्यावरण का कितना महत्व है। कहा जा रहा है कि जो कोरोना वायरस आया हुआ है ये भी पर्यावरण की ही देन है। हम लोगों ने उसे इतनी हानि पहुंचाई है कि आज हम उसको भुगत रहे हैं। और आप भी जानते हैं कि आज बाढ़ देखने को मिल रही तरह तरह की आप लोग, तो एक वही है कि सरकार अब जनता का भला न देखते हुए कुछ अर्थव्यवस्था को संभालने के लिए किसी भी हद तक जा सकती है। और याद रखिए, आप समझते हैं कि पर्यावरण को अनदेखा नहीं किया जा सकता है।
क्योंकि उसके परिणाम भयंकर देखने को बाद में मिलते हैं। तो ये थी अभी जो नया मसौदा आया हुआ है पर्यावरणीय विकास आकलन का, उस सभी के प्रावधान थे, ठीक है।